हलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका हमारे चैनल इंवेस्मेंट के वजार पर दोस्तो बी एचेयर के शेयर में काफी दिनों बाद आपको तेजी देखने को मिली है आज काफी टाइम बाद 70 रुपे के उपर ये शेयर टिकता हुआ देखने को मिला है क्या यह तेजी स्टॉक को 80 रुपे तक लेकर जाएगी क्योंकि दोस्तों दो तें दिन पहले बड़ी ग्रावट करें अल्मूस्ट दोस्तों 70 रुपे के लेवल पर ये शेयर आया अगेन अब आपस से आपको ये शेयर रिकवरी करता हुआ देखने को मिल रहा है लास्ट अगर आपन दो सुशन की बात करें आपको स्टॉक में तेजी होती भी देखने को मिल रही है और अगर ये इंडेक्स में तेजी होगी तो भेल में आपको तेजी होती भी देखने को मिलेगी एडवांज एक लाइन रेशो की बात करें तो 1400 शेयर साज पॉजिटिव में थे और लगबग 673 शेयर साज नेगेटिव में थे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं पॉजिटिविटी मार्केट्स में थ्रू आउट दे बनी रहती भी देखने को मिली है अगर अगर अपन शॉक के आज के इंटरे हाई की बात करें तो 71 रुपीज का एग्जैक्ट आज का इंटरे हाई है तो यह लेवल आपको ध्यान रखना होगा मंडे के दिन अगर मंड वन रुपीज 50 पैसे का स्टॉक का बावन अफ्तों का हाई है और जिससाप से कंपनी के नतीजे रहते हैं भी देखने को मिल रहे हैं डेफिनिटली चांसे रवरी हाई कि विदिन वन और टू मांच फिर से आपको श्यर 91-92 का लेवल टच करते दिखा है अगर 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 वॉल्यूमें इंक्रिमेंट देखने को ब्ला चक्क मील रहा है य सितना अच्छ है और अगर आपको डिलीवरी परसंटेश 50 प्रतिशत से जाद़ आपको देखने को मिल रहा यह ऐसा बहुत कल.. बुलिश है 40% लोग बियरिश है तो रिटेल सेंटीमेटर पॉजिटिव अप्ट्रेंड की तरफ इशारा कर रहा है बट डेफिनिटली करन्ट ट्रेंड स्टॉक का वेरी बियरिश है एक बार अगर दोस्तों तो जरूर दोस्तों ये ट्रेंड वेरी बियरिश से बदलकर आपको न्यूट्रल की तरफ जरूर होता हुआ देखने को मिलेगा तो चले दोस्तों अब चलते हैं इंट्राड के चार्ट्स पर और मंडे के एंड लॉंग तरम के टागेट्स पर चर्चा करते है तो फ्रेंड स् इंडिकेशन देता है और आई थिंग सो अगें चांसे अर वेरी हाई कि 80 रुपीज आपको जरूर स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं लोवर साइट पर स्टॉप लॉस के अगर बात करें तो 68 रुपे का आप स्टॉक में लोवर साइट पर स्टॉप लॉस सकते हैं और अगेट 80 रुपे का इस काउंटर में आपको शौर्ट टम में जरूर बनता हुआ देखने को मिलेगा अब अगर मंडे के लेवल्स की बात करें तो मंडे को मेरी यही सला है कि 71 रुपीज के लेवल का वेट करें एक बार अगर 71 का लेवल तोड़े 71 के लेवल पर थोड़ा स स्टॉक कंसॉलिडेट करें तो जरूर आप एंट्री बना कर रखें और मुझे लगता है कि मंडे के दिन 72 रुपीज से लेकर 73 रुपीज तक के लक्ष जो है वो आपको भेल के काउंटर में जरूर बनते वे देखने को मिल सकते हैं ओवरल मेरी यही सला है कि इस काउंटर म आप बने रहे हैं तेजी आपको जरूर इस काउंटर में फ्यूचर में आती वी देखने को जरूर मिलेगी दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो चानल को लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें दोस्तों थैंक्यू पर आजिंग दिस वीडियो